नमस्ते आज हम कारवन एंट्स कमपाउंड्स याणि कारवन और उसकी यूग एक के बारे में पढ़ेंगे कारवन एक ऐसा तत्व है जो हमारे धरती पर उत्तीजादा मात्रा में नहीं मिलता है पर उसकी कि इसका प्रयोंग है कई जगा में हमारे जीवन में यह इतना इतना आपोष है किसा पड़ों जांड़ना एक अलगी ब्सक्राट है कारबन में 2 आपसे पहले कारबन में च्छे प्रोटान और छे इलेक्ट्रोन इंद रूनी सेल में दो एलेक्ट्रोन हैं और बहार वाली सेल में 4 इलेक्ट्रोन प्रोटोन और इलेक्ट्रोन के बीच का जो का जो अंतर है इतना जादा नहीं बढ़ती है जो नहीं दी जा सकती है इसलिए Carbon ionic bonding के जगा कोवलेंट bonding कारता है यानि दो अलग अलग अणू अपने इलेक्ट्रोन को बीच में बाट के चलते हैं उसे बराबर बराबर बाट के चलते हैं उधारन के लिए यहांपे 2 हेड्रोजेन दोनों में एक एक है इलेक्ट्रोन हे और नोबेल गया पनने के ल दोनों ओक्सिजन को दोनों उक्सिजन आपने त्रफ से दोने एलेक्टरोन डेते हैं और इस तरह में दोनों को आठ पराफ्ट हो जाते नाइ्टरोजन में इसको दोनों आणू थीन-3 यृक्टन कारबन में खूबी है कि वह अन्य कारबन अनुओं के साथ जुड़कर लम्बी-लम्बी श्रिंखला बना सकते हैं इससे हम क्याटी नेशन कहते हैं कि पैंसिल में पर सी जो ग्रैफाइट होता है कि डाइमंड होता है डाइमंड ही रा यह भी कार्बन के नुओं से ही बनता है पर उनने उनके जुड़ने का धंग थोड़ा अलग है को पूंद के वैलेंस चार है इसलिए कारबन अन्य कारबन ये अलग तत्वों से जुड़कत के चारह एलेक्रोनों को हाइड्रों के दीजाता है है इस तरह से कारबन को बाहरी शेल में आर्द यह चार्पन को बाहरी संत्रीपत सब्सक्राओं कि है सरसे हैं आफार कर्बन और हाइड्रोजन के बीच में बने फेयर योगिक होता है यह और कोई नहीं होता है तो संस्रिप्थ हाइड्रोकार्बन क्या होते वे हाइड्रोकार्बन चेहं ईससोंule कार्बन ओस्तिल मतारे हिसे पसके आप और हाइड्रोजन है और सब में बस एक एक बॉन ही है तो यह संत्रिप्थ वही सी 2H4 इसमें दो सी जुड़ेवे हैं रसी से दो है जुड़े पर दोनों सी के बीच में डाबल बॉण है जो इस चित्र में आप देख सकते हैं हुए एक तो जो वोन को तोड़कर दोनों कारपन में दो नए-एर्दिवोजन डाले जा सकते हैं हमने जाना कि हाइड्रोकारबन कार्बन ह्लबी लमई श्रिंखलाह बना सकते हैं कि तो कितने स स्न normalmente उसके वह सब्स से वोगारबं का नाम जानते हैं अगर सब्सक्री कारबन म scient दोटन और प्रोपैन ये पेन एक संध्र का मतलब है कि एक सीधी तक कार्बन जुड़ेवे हैं और उनसे पातिरिक हाइडोजन के अनु जुड़ेवे हैं कि सीफोर एच्टेन के दो रूप हो सकते हैं तो सभी कार्बन एक सीधी रेखा में हो यह कुछ शाखाय बन सकती है इस प्रकार इसे तका से ब्यूटेन के ही हमें दो अलग अलग फर्मूले प्राफ्त होते हैं इन्हें हम आईजोमर कहते हैं क्योंकि इनमें इले कार्बन के अ उजी तरह से साइक्लो हेक्सेन एक्सेन यानि छे कार्बन के अणूं और साइक्लो का मतलब हुआ कि यही सभी अणूं एक रिंग एक गोले में बने में हैं यह हुआ साइक्लो हेक्सेन का पूरा पॉर्मूला फंक्ष्णल गॹुप यग प्रकार या तमक समगा तो कई हाइट्र कारबनों में एक से ज़्दां हाइड्रुजन की जगा कारबन से अन्निय कुछ भाग जूड़ सकते हैं कुछ अन्नय नए-बहत्तम जूड़ जूड़ जाते हैं इन तत्वों को प्रकार यात्म समूँ क जबाजाता है। उधारण के लिए हाइडोजन के जगा एक हाइटरो कारवन में क्लोरी न ब्रोमीन जुड़ा जा सकता है। जिसका कुछ ऐसा फार्मुला बनेगा आर कार्थ है कोई भी लंबी कार्बन की श्रिंखला और एक का मतलब है क्लोडीन अब्रोमीन जो आके एक हार्डोजन को हटा के वहाँ जुड़ गया है इसी तरह से एक ए класс सकता है जिसमें चागे एक जुड़ता है एक एक रा बएस्तफर judgments अब देखी सकते हैं की किटोन मेंता हैं जिसमें भीच में सथित किसी कर्वन पर एक आक्सीजन द्वितिया बॉन्ड बनाकर जुड़ जाता है अब देखी सकते हैं कि यह कीटोन मनलत अभी संभव है अगर कम से कम फीन कार्बन हो उस श्रिंकला में इसे तरह से कार्बोक्सिली के असीड भी बनता है सी ओ एच एक सी से जुदिया बॉन्ड के साथ एक ओ जुड़ता है और एक सिंगल बॉन्ड के द्वारा ओ और एच दोनों जुड़ते हैं इसी तरह से हम वर्णित सजातिय शनेनी मना सकते हैं कार्बन योगेगों के एक ऐसी शनेनी जिनके नहांचे समान होते हैं पर तुछ जिनमें हर दो क्रमिक सदस्यों के बीच है एक कार्बन और दो हारजन का अंतर होता है उसी तरह से एलकीन इसमें कहीं एक जगा द्विथिया बॉंड होता है एक क्रिथिया बॉंड होता है यहां पर दो कार्बन तृतिय बॉंड से जुड़ेवे हैं और हर कार्बन में एक एक हाइड्रिजन बाहर से कुछ तरह से एलकोहौल की सजाती है श्रेमी जैसे मीथानौल एथानौल और प्रोपानौल इसके नामों के बारे हम जानेंगे इनका नामकारण कैसे किया देते हैं सबसे बहुत हम कार्बन अनौवी संख्या गिनते हैं तीन यानि प्रोपेन एक उधारन वह बगर क्लोरीन या ब्रोमीन है तो हम पूर्वर लगना के प्रयोग करते हैं और कोई दूसरा अगर फंक्शनल ग्रूप या प्रकार्यात्मक ग्रूप है तो हम अनौड़ना के प्रयोगरचे और हगर हाईटोकरबन असंत्रिप्त हुआ तो हम आलकेन के एन की जगा इन या आइन का बढ़ करते हैं उधारन के प्रकार्यात्मक्न संब्सक्राइब है हैलोजन तो हम पूर्वर लगना लगाके तो यहां पे तीन कारबन है जह तो यानि प्रोपेन ग्लॉराप लगाए ति्योंकि कि इस में क्लॉरी ब्रोयknow руб है बर्फान से अलकोर हॉल सॉब्लका अनुलग न लगाते कि यह से तीन काड़ के तो प्रोपेन और ओल लगाते प्रोपेन और यह ensuring लगाते है प्रोपेनाल यह टौन correct लगाते है ओन तो बनताई प्रोपे güaminal कर 탄ो樂 अरिसिलीक अब रम लगाते हैं ऊःक कलिक आसिद यह थंवित भी बंध या एक दृतिया बोण्ड है तुम लगाते हैं फिर से तीन कार्पन पर एक प्रोपेन के जगा इसका नाम अन्या प्रोपीन या कुछ साथाराथ-शारा निया में चाने याद रखाई गेडिये से क्लोरीन और ब्रोमीन के लिए क्लोरोप्रोपेन ब्रोप्रोपेन और बाकी में अंत में कोई अनुलगन लगा देया जाता है जिसका उधारन हमने भी देखे आप कारभरन योगी और सायनिक दोनों के बाड़ा तो दहन यानी कंबस्टिन जलाना कारभण के सभी रूप और कई योग ओक्सीजन की शंपत में आ जलाये जा सकते है इससे वहुष्मा निकलती है उधारन के लिए जब कि औसी तार से मीथेन च्रूप और पानी बनता है ऐसा ही इसमें उस्मा यानी गर्मी बहुत जाता निकलती है संथ्रिप्थ हाइड्रोकारबन में सोच जवाला जलती है वही असंथ्रिप लूपों में पीली जवाला जलती है और बहुत धुआ भी निकलता है जो आसपास से बहुत गंदगी फलाता है अब हम देखते हैं आकसीडेशन अभी क्रिया काई कारबन योगी कैसे होते हैं जो आक्सीजन प्राप्त कर सकते हैं अपने अंदर उदान के लिए एथानोल जब हम इसकी प्रक्रिया प्रतिक्रिया के साथ कराते हैं और पुरी गर्मी देते हैं और यहां प्रतिक्रिया हुई है क्योंकि यही है योग जो ऑक्सीजन प्रदान करता है मेरे इथानोल को अब आता है संकला अविक्रिया असंत्रिप थाईड्रोकार्बन में उत्प्रेहरकों की उपस्तिती में उस अरा है उत्तर सित्वाहरक अक्ली यह extend कोई तेज हो जाती है इसे शहीनागन कर्दाक्रिथ थाइड्यवकार्बन वन जाता है उधारत ले यहां पर दो कार्बन है जो जुड़ेवें अकर निकल तत्व खाम उपस्थिती में हाड़ोजन गैस डाले तो यहां जुड़ जाता है और नए हाइड्रोजन के अनु आके कार्बन से जुड़ जाते हैं इसी तरह होता है प्रतिस्थापना अभी करिया इसे अंगरेजी में का जाता है displacement reaction कई संत्रिफ थाइड्रोकार्बन सुरत की रोशनी की उपस्थिती में क्लोरीन गैस से प्रतिक्रिया उतारण के लिए मीथेन क्लोरीन गैस से तब मिलता है उस पर सूर्य की रोशनी पढ़ती है तो इससे क्लोरो मीथेन मनता है और कुछ ह आइड्रोक्लोरीक एसिड भी निकलता है यह वह तेज प्रतिक्रिया होती है अब कारवन के कुछ खास योगीकों के बारे में जली ने सबसे पहले है इथेनौल इथेन मतलब दो कारवन और और मतलब एक अलकोहॉल गुरूप जो आप इस धाचे में देखके समझ सकते हैं इथेनौल के कुछ गुण है कि वह रंगी हीन होता है उससे मीठा गंद निकलता है और वाप पानी वह घोलन चील होता है इत्नौल सोडियम धाथू से मिलकर हाइड्रोजन गैस बनाता है igas के सांद लवनह भी बनता है जो है सोडियम ई ठौक साइड प्रतिक्रिया करने पानी का एक निकलता है जो इस और एक हार्डजन को लेकर बनता है और यह बहार निकल जाता है तो इसी कारण क्या होता है कि कारपन के बीच में जो एक बॉन है वहां द्वितिया बॉन में बदल जाता है तो इथेनवार को कुछ उप्योग जानते हैं यहीं विलायक की रुप में प्रयोग किया जाता है यानि इसमें अन्य चीजों को घुलाया जा सकता है इसको उप्योग दबाई बनाने में भी कहीं चाहिए यहां एलकोहल वाले पे पदार्थों में भी पाया जाता है इन पदा इथेन हमें बताता है कि यहां दोकार बनोंगे और ओएक एसिड यानि एक सी ओ ओ एच इसके धाचे को देखते हैं एक सी से एक दृतिया बॉर्ण के द्वारे एक ओ जुड़ावें और एक ओ एच टुड़ावें यह भी रंगहीन तरल होता है पानी में घुलंशी होता है इस इस अन्य ऐसिड की उपस्थिती में एचनॉल के साथ एक एस्टर बनाता है यहां इथानुएक ऐसी देखते हैं यहां अमल है कोई अन्य अमल अन्य ऐसिड और इसकी उपस्थिती में इथे नोल के साथ मिलकर एक एस्टर बनाता है जो कुछ इस प्रकार दिखता है यहां इ कोई अन्य लंबी श्रिंखला जुड़ जाती है कार्बन के अनुओं की जो आम यहां देख सकते हैं कि हम यहां जानने लाइक है कि इसे नोएक एसीड एक एसीड है क्यों क्योंकि कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन है उसे तोड़ा जा सकता है यहां आसपास के वातावरण को ऐसीड यानी आमलीक बनाते हैं तो एसीड होने के कारण यह बेसों से रियाट करेगा पाद बेस से रियाट करेगा तो यहां लवन बनता है सोडियम एथानोवेट कार्बनेट के साथ एक लवन कार्बन डायोकसाइड और पानी बनता है यह भी एक ऐसी प्रतिक्रिया है जो हम पहले पढ़ चुके हैं साबुन और अपमार्जक एनि डिटर्जेंट यह एक ऐसा चीज है जिसमें कार्बन की योगिकों का भूब बड़ा हाथ है लंबिश निंखला वाले कर्बोकसिलिक एसीड के सोडियम और पोटैसियम के लवन से ही साबुन मनता है उधारन के लिए सेवेंटीन एच थाटीफाइव सी ओ ओ एन ए इसका असल नाम है सूडियम स्टियरेट यहां पे सतना कार्बन होते हैं और अंत में एक सी ओ ओ एनि का भाग जुड़ा रहता है यह कपड़े में चिपके तेल वाली गंदगी को साफ करते हैं अब नांते साफ कैसे करते हैं कार्बन की जो लंबी सी श्रिंखला है वह जल विरागी होती है विरागी मतलब वह पानी से दूर रहना चाहती है वही सोडियम माले जो सिरा होता है वह जल रागी होता है यानि वह पानी में रहना तो अगर हम मानते हैं कि आसपास बहुत इसे पानी में डाला गया है तो य इसी तेल के बून की तरफ बढ़ती है और ऐसा टाइप का एक ढाचा इसे इसे वह में सोडियों कर सभय अनु बहार तरफ रहेलें और सभी कारबन के लंगी श्रिंगला अंदर तरफ मैं इससे कारबन की श्रिंगला पानी से बच जाती है और तेल को कपड़े से निकाल कर पानी के साथ बाहर बहाँ जाती है परन्थ अगर पानी में मैंगनेज्यम या कैल्सियम हो तो साबूर इनके साथ अबी दीव क Stack कर लेता है पानी में में और गूलन शीद हो जाता है इसके कारण साफ करने की ताकत उसमें बढ़ जाती है घट जाती है मैंगनीजियम और कैलसियम वाले पानी को अजयता है हाड वटर में सफाई के लिए अपमार्जब का प्रयों किया जाता है जो कर्भोक्सिलिक ऐसिट के अमोनियम के लवण होते हैं तो यहां बस सोडियम पर जगा लगा दिया जाता है यह भी मिशेल ही बनाने के प्रख्डिय सब्सक्राइब परन तुम और क्याल्शियम का इन पर कोई असर नहीं पर चाहिए अब आपके लिए छोटा सा टेस्ट आपको इन तीनों योगी को का नाम बताना है अराम से सवाल दिखिए और इनका नाम बनेगी इसका उत्तर आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा दन्यवर इसके साथ हमारा कार्बन योगी को वाला सफर पूरा हुआ उमीद है कि आपको कार्बन के महत्व के बारे में आपके जीवन में कभी मलूं चलाओगा